माननीय प्रधानमंत्री जी के दिनांक 23 नवंबर 2023 के प्रस्तावित कार्यक्रम के दृष्टिगत प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने जनपद मथुरा का भ्रमण किया। माननीय मुख्यमंत्री जी ने सर्वप्रथम श्री बांके बिहारी जी मंदिर वृंदावन के दर्शन किए, विधि विधान से पूजा अर्चना की तथा पूजा के पश्चात मंदिर का निरीक्षण व्यवस्थाओं का अवलोकन किया। उन्होंने मंदिर के आवागमन मार्गों, मंदिर के प्रवेश एवं निकास द्वारों का जायजा लिया तथा सुदृढ़ व्यवस्थाओं हेतु अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। माननीय मुख्यमंत्री जी ने श्री बांके बिहारी जी मंदिर के निकट श्री मदन मोहन जी मंदिर के दर्शन किए तथा मंदिर की व्यवस्थाओं के संबंध में अधिकारियों से चर्चा की। सुरक्षा व्यवस्था हेतु पर्याप्त इंतजाम करने के निर्देश दिए। दर्शन करने के पश्चात प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी पवन हंस हेलीपैड वृंदावन से हेलीकॉप्टर के माध्यम से मथुरा पुलिस लाइन हेलीपैड स्थल पहुंचे। पुलिस लाइन हेलीपैड स्थल से कार द्वारा माननीय मुख्यमंत्री जी संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार, उत्तर प्रदेश पर्यटन विभाग, उत्तर प्रदेश ब्रज तीर्थ विकास परिषद, जिला प्रशासन एवं हस्तशिल्प मंत्रालय भारत सरकार के सहयोग द्वारा आयोजित ब्रज रज उत्सव 2023 रेलवे ग्राउंड मेला स्थल पर पहुंचे, जहां उन्होंने अधिकारियों के साथ मेला परिसर का निरीक्षण किया और आगामी माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रस्तावित कार्यक्रम की रूपरेखा के संबंध में जानकारी ली। उन्होंने मेला परिसर की सुरक्षा व्यवस्था, पेयजल, सिटिंग प्लान, प्रवेश एवं निकास द्वार, टॉयलेट, शौचालय आदि की पर्याप्त व्यवस्था करने के निर्देश दिए। माननीय प्रधानमंत्री जी को दिखाने वाली प्रदर्शनियों के बारे में जानकारी ली। जिलाधिकारी शैलेंद्र कुमार सिंह एवं उत्तर प्रदेश ब्रज तीर्थ विकास परिषद के मुख्य कार्यपालक अधिकारी नागेंद्र प्रताप ने मेले के मानचित्र के माध्यम से प्रवेश एवं निकास द्वार, मंच, कार्यक्रम स्थल, प्रदर्शनी स्थल, फूड स्टॉल, झूला क्षेत्र, हस्तशिल्प प्रदर्शनी आदि के बारे में विस्तार से जानकारी दी। ब्रज रज उत्सव 2023 के संबंध में उत्तर प्रदेश ब्रज तीर्थ विकास परिषद के उपाध्यक्ष श्री शैलजाकांत मिश्र ने प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी को संत मीराबाई की 525वीं जयंती के उपलक्ष्य में जन्मोत्सव आयोजन के बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि दिनांक 23 नवंबर 2023 को माननीय सांसद श्रीमती हेमा मालिनी जी द्वारा भक्त मीरा वैले की प्रस्तुति दी जाएगी, जिसमें देश के माननीय प्रधानमंत्री जी सम्मिलित होंगे। उन्होंने ब्रज रज उत्सव 2023 के अंतर्गत दिनांक 14 से 27 नवंबर 2023 तक होने वाले विभिन्न कार्यक्रमों के बारे में विस्तार से अवगत कराया। माननीय मुख्यमंत्री जी ब्रज रज उत्सव 2023 के कार्यक्रम स्थल निरीक्षण के पश्चात राजाधिराज श्री द्वारिकाधीश मंदिर पहुंचे, जहां माननीय मुख्यमंत्री जी ने व्यवस्थाओं का जायजा लिया और मंदिर प्रांगण का निरीक्षण किया।
उक्त निरीक्षण के पश्चात प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी श्री कृष्ण जन्मस्थान पहुंचे, जहां पर दर्शन कर विधि विधान से पूजा अर्चना की। दर्शन के बाद उन्होंने श्री कृष्ण जन्मस्थान परिसर का निरीक्षण किया, व्यवस्थाओं का जायजा लिया, सुरक्षा व्यवस्थाओं हेतु आवश्यक दिशा निर्देश दिए।